आपको अब 25-25 बार तक तो कर सकते हैं, 25-25 बार दो-दो दंड का अभ्यास करवाते हैं, फिर धीरे धीरे बढ़ाके आपको 100 बार तक करना है, ठीक? वैसे मैं सो बार तक करता हूँ तो फिर आपको जब अभ्यास हो जाएगा तो सो बार भी करेंगे नहीं तो मेरे साथ साथ कोशी लोग कर लेते हैं फिर चार पांस दिन दुखता रहता है तो चलो मेरे साथ आओ ऐसे आज़ाओ पहले तो वक्ष विकासक दंड़ है न डीपस बोलता गरी जब अंदर की तरह फंगलियां उठे ऐसे पचीस बार इसको करना है पहले एक दो तीन पुरा नहीं से पूरा उपर जा गर्दन सीधी कमर सीधी ऐसे गरबड़ी नहीं गर्बड़ी हो रही है नीचे वापस आजा कुछ लोग करते तो है लेकिन डांडी मार देते देखो हेरा फिर ही नहीं करना जब ऐसे करते हैं तो इसमें गर्दन ऐसी सीधी होती है और पूरा नीचे जाते है पूरा उपर आते हैं इसे यह है तो इसके लिए आपको सजग होना पड़ता है माने गर्दन, कमर एक सीध में रखने के लिए न प्रारम्ह में आपको प्रियत्न करना पड़ेगा बाद में आपके लिए सहज हो जाएगा चलो अब अगला भ्यास हाथ ऐसे रखो ठीक है ठपड तो जोर कमार तो तुम मैंने ऐसे अंगलिया ऐसे रखने के लिए बोला था है ठपड मारने के जुर्द नहीं है खेर अब पच्चीस बार आपको सीधा सीधा लगाना है ये सर्पडंधा ठीक है पूरा नीचे पूरा उपर अब इसमें सामने से उठेंगे नीचे उपर पूरा ऐसे तो किसी किसी का अभ्यास पूरा किसी का नहीं है चल पच्चीस पच्चीस बार से शुरू करके फिर दस दस बार बढ़ाएंगे और दस दिन में सो सो बार करने लग जाएंगे सब तो सरीर से थोड़ा मजबूत हो जाएंगे झाल